औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं 24/7 Teachers Online। दोस्तों, हमारी Introduction to Business के हवाले से क्लास चल रही है और आज उस सीरीज़ का हमारा सोलहवां लेक्चर है। दोस्तों, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं Business की मुख्तलिफ और अकसाम के बारे में, जिसमें हम देखेंगे कि Joint Venture क्या होता है, Mergers क्या होते हैं और Acquisition से क्या मुराद है। दोस्तों, आज की क्लास शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास के अंदर क्या पढ़ा था। दोस्तों, पिछली क्लास के अंदर हम लोगों ने बात की थी Business की सक्सेस के हवाले से और फेलियर के हवाले से। हमने देखी थी बहुत सारी रीजंस जो किसी भी Business को, कारोबार को कामयाब बनाती हैं और ऐसी रीजंस या ऐसी काजेज जो किसी भी Business को फेलियर की तरफ लेकर जाती हैं। उसके अंदर भी हम लोगों ने कुछ फैक्टर्स ऐसे देखे थे जो कंट्रोलेबल फैक्टर, यानी जिनको हम कंट्रोल कर सकते हैं, और कुछ हमने अनकंट्रोलेबल फैक्टर्स देखे थे जिन जो हमारे बस में नहीं होते या <clears throat> जिनको हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तो दोस्तों, यहाँ तक तो थी हमारी पिछली क्लास। आज की क्लास में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हम बात करने वाले हैं Business की और फॉर्म्स के हवाले से, जिसमें हम देखेंगे कि Joint Venture क्या होता है, Mergers क्या होते हैं, Acquisition से क्या मुराद है। Along with that, we have seen the advantages and disadvantages of these terms which we have been studied in our today's class. तो चलिए दोस्तों, हम आज की अपनी क्लास शुरू करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि Joint Venture क्या होता है। Two or more people or organization join hands and decide to do a combined business. जब दो लोग या दो ऑर्गेनाइजेशंस <clears throat> मिलके कोई काम शुरू कर लेती हैं, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन पहले थी, एक ऑर्गेनाइजेशन दूसरी थी, वो दोनों ऑर्गेनाइजेशन आपस में मिल गई हैं और एक नया <clears throat> कारोबार शुरू किया है, या उन दोनों में से किसी एक ने वही कारोबार शुरू किया है, तो इसको हम Joint Venture कहते हैं कि दो कंपनियां जो हैं वो आपस में मिल गई हैं। इसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं कि जब दो कंपनियां आपस में मिल जाती हैं तो उसके एडवांटेजेस क्या होते हैं उन कंपनीज को, उसके क्या फवाइद हासिल होते हैं जब वो Joint Venture करती हैं। आपको स्क्रीन के ऊपर एक टेबल नजर आ रहा है जिसमें सीरियल नंबर है और पॉइंट और फिर आगे उसकी डिटेल है। तो इसमें जो फर्स्ट एडवांटेज है Joint Venture का दोनों कंपनियों को, वो है provide opportunities to acquire a new expertise. कि जब दो कंपनियां आपस में मिल जाती हैं तो वो उसमें जो है न्यू हायरिंग की बजाय वो जो पुराने लोग कंपनी के अंदर काम कर रहे होते हैं उसमें से जो एक्सपर्ट लोग होते हैं जिनके पास high qualification and high experience होता है उस जॉब को परफॉर्म करने का, तो उनको वो रख लेते हैं और बाकी जो लोग होते हैं उनको डाउन साइजिंग के जरिए जो है वो कंपनी से निकाल देते हैं। तो Joint Venture का एक फायदा ये है कि दोनों कंपनियों को जो है एक्सपर्ट लोग होते हैं वो मिल जाते हैं उस business को, ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए। इसका जो दूसरा फायदा है वो ये है allow to enter in a new geographic market. For example एक कंपनी है वो कोई भी कहीं पर business कर रही है, वो एक सिटी को जो है वो कैप्चर कर रही है। जब दो कंपनियां आपस में मिल जाती हैं तो वो एक सिटी को कैप्चर करने की बजाय बल्कि दूसरे सिटी को भी कैप्चर करना शुरू कर देती हैं, वहां पे भी अपनी प्रोडक्ट या सर्विस की सेल शुरू कर देती हैं। तो ये भी एक Joint Venture का फायदा है। इसके बाद जो तीसरा फायदा है वो है गेन न्यू टेक्नोलॉजिकल नॉलेज। <clears throat> जब दो कंपनियां मिल जाएं तो इनको टेक्नोलॉजी का अंदाजा होता है कि मार्केट के अंदर कौन सी टेक्नोलॉजी चल रही है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करके उन्होंने अपनी जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाना है, अपने प्रोसेसेस के अंदर जो है एफिशिएंसी लेकर आनी है। तो ये भी एक Joint Venture का फायदा है। इसके बाद अगला जो फायदा है वो है sharing of specialised staff and technology. कि एक कंपनी है वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज कर रही है और एक कंपनी है वो ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी यूज कर रही है। तो जब दोनों कंपनियां आपस में मिलेंगी तो वहां पे जो है उनको टेक्नोलॉजी भी शेयर होगी और उनका जो स्टाफ है वो भी शेयर होगा। तो ये भी एक Joint Venture का फायदा है। इसके बाद अगला जो फायदा है वो है शेयरिंग ऑफ रिस्क। कि जब एक कंपनी अकेली काम कर रही होती है तो उसको ज्यादा रिस्क होता है एज कंपेयर टू कि जब दो कंपनियां मिल जाती हैं तो जो उनका रिस्क फैक्टर है, फॉर एग्जांपल एक कंपनी के पास सरमाया ही टेन मिलियन था जिससे उन्होंने कारोबार शुरू कर लिया। अब जो दूसरी कंपनी है उनके पास बारह मिलियन सरमाया था, तो दोनों कंपनी जब, जब मिली है तो उन्होंने दस मिलियन दस मिलियन दोनों ने शेयर करके एक Joint Venture किया। तो अब जो रिस्क फैक्टर है पहली कंपनी का वो भी मिनिमाइज हो गया, क्योंकि दूसरी कंपनी के पास जो है वो एक्स्ट्रा फंड्स अवेलेबल हैं। अगर कोई रिस्क फैक्टर होता भी है तो वो उससे उसको कवर कर सकती हैं। तो ये भी Joint Venture का एक फायदा है। इसके बाद दोस्तों अगली जो हमारे पास फॉर्म है business की उसको हम कहते हैं <clears throat> Mergers. अब Mergers क्या होते हैं? Merger is a new trend in market in which two or more organizations combine together and form a new organization. कि पहले हमने Joint Venture के अंदर ये पढ़ा कि दो कंपनीज आपस में मिल गई हैं और उन्होंने एक कारोबार शुरू कर लिया है, लेकिन उनकी जो अपनी फिजिकल एग्जिस्टेंस होती है या जो उनकी अपनी कंपनीज होती हैं वो खत्म नहीं होती, उनकी अपनी हैसियत बरकरार रहती है। लेकिन on the other hand if we are talking about the mergers, अगर हम Mergers को देखते हैं तो Mergers जो है जब इसमें दो कंपनियां मिलती हैं तो उनकी जो अपनी हैसियत होती है, उनकी जो अपनी, फॉर एग्जांपल एक कंपनी जो है वो कंप्यूटर बना रही है, हम कह देते हैं कि वो जी आईबीएम है, दूसरी कंपनी जो है वो हम कह देते हैं कि जी डेल है। ये दोनों आपस में मिल जाती हैं और कंप्यूटर्स बनाती हैं, तो दोनों कंपनीज जो है वो अपना जो डेल का ब्रांड है उसको भी खत्म कर देंगी, जो उनका आईबीएम का ब्रांड है उसको भी खत्म कर देंगी, तो एक नया ब्रांड मुतारिफ करवाएंगे जिसको हम माइक्रोसॉफ्ट या इंटेल ब्रांड कह देते हैं। <clears throat> तो ये हमारे पास जो है वो Mergers की खासियत है कि Mergers के अंदर जो है वो दोनों कंपनियां तो मिल जाती हैं, लेकिन उसके अंदर जो है दोनों कंपनियों की जो हैसियत है पुरानी कंपनीज की वो बिल्कुल खत्म हो जाती है। तो ये बेसिकली डिफरेंस है between the Joint Venture and Mergers. तो चलिए दोस्तों, जैसे हमने Joint Venture के कुछ एडवांटेजेस को देखा, वैसे ही हम Mergers को भी देख लेते हैं और इसके मर्ज करने के भी कंपनीज को एडवांटेजेस हासिल होते हैं, हम जो है वो देख लेते हैं। इसका जो पहला फायदा है वो है ग्रेटर एफिशिएंसी, कि जब दो कारोबार मिलकर करेंगे तो इससे जो आपकी एफिशिएंसी है प्रोसेसेस की वो ज्यादा एफिशिएंट होगी। वैसे भी आप लोगों ने सुना होगा कि एक एक होता है और दो जो है वो ग्यारह होते हैं। तो जब दो कंपनियां मिल जाएंगी तो उसकी जो प्रोडक्टिविटी है और उसकी जो एफिशिएंसी है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी। तो इसका जो दूसरा फायदा है reduce the cost of operation, कि जब एक कंपनी काम कर रही थी, फॉर एग्जांपल वो 100 पेयर ऑफ शूज बना रही थी, तो उनकी जो लागत थी वो बहुत ज्यादा थी। When the company is producing 200 pair of shoes, जब वो 200 जोड़े जूतों के बनाएगी तो उनकी लागत जो है वो बिल्कुल कम आएगी, क्योंकि अब जो है वो 100 जोड़े पहली कंपनी बना रही है, 100 दूसरी बना रही है, वो अलग-अलग एंटिटीज पे हैं, तो उनकी लागत ज्यादा होगी। जब वो दोनों मिलके इकट्ठे एक ही प्रोडक्शन प्लांट से 200 जो है वो शूज ऑफ पेयर बनाएंगे तो फिर उनकी जो लागत है वो कम होगी। तो इसी तरह ये एक एग्जांपल है, और भी बहुत सारे business के अंदर ऑपरेशंस होते हैं जिनकी जो कॉस्ट है वो मिनिमाइज हो जाएगी when two companies are combined together, जब वो दो कंपनियां इकट्ठी होंगी। इसके बाद इसका जो तीसरा बेनिफिट है वो है एक्सपेंड business.
ये वही खासियत है जो हमने Joint Venture के अंदर भी पढ़ी थी कि जब दो कंपनियां आपस में मिल जाती हैं तो उनका जो कारोबार है, पहले अगर उनके हंड्रेड क्लाइंट थे, एक कंपनी के पास हंड्रेड, दूसरी कंपनी के पास थे, तो अब उनके जो क्लाइंट हैं वो भी बढ़ जाएंगे और उसका जो ज्योग्राफिकल एरिया है, फॉर एग्जांपल पहले वो एक सिटी को जो है प्रोडक्ट एंड सर्विसेज दे रहे थे, अब वो दूसरे को भी देंगे, तीसरी सिटी को भी देंगे, तो उनका जो business है वो एक्सपेंड कर जाएगा with respect to the geographical area, with respect to the customer, with respect to the supplier, और हर लिहाज से जो उनका business है वो एक्सपेंड कर जाएगा। इसके बाद इसका जो आखिरी बेनिफिट है जो यहां पे मैंने लिखा है वो है more profit enable more research and development. जब दो कंपनियां आपस में मिलेंगी तो ला महला उनका जो प्रॉफिट है वो भी बढ़ जाएगा। तो जब किसी भी कंपनी का प्रॉफिट जो है वो बढ़ जाता है तो वो प्रॉफिट का जो पोर्शन है उसको रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर भी ज्यादा खर्च करना शुरू कर देते हैं। और जब कंपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर खर्च करती हैं तो उनकी जो प्रोडक्ट के डिजाइन है या दूसरी चीजें हैं वो इंप्रूव होती हैं, तो उससे कंपनी की जो प्रोडक्टिविटी है वो और इंक्रीज होती है और प्रॉफिट मार्जिन जो है वो भी इंक्रीज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस थे Mergers के हवाले से, और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को Joint Venture और Mergers का अलग अलग भी पता चल गया होगा कि Joint Venture के अंदर जब दो कंपनियां इकट्ठी होती हैं तो उनकी जो हैसियत होती है, मतलब उनके जो अपने ब्रांड होते हैं वो बरकरार रहते हैं। ऑन द अदर हैंड अगर हम Mergers को देखते हैं तो उसमें जब दो कंपनियां मिलती हैं तो उनके जो अपने ब्रांड्स होते हैं वो खत्म हो जाते हैं और वो एक नए नाम के साथ जो है वो मार्केट के अंदर आते हैं। तो ये Mergers का एक फॉर्म है business की। इसके बाद दोस्तों आज की क्लास की हमारी जो आखिरी business की फॉर्म है वो है Acquisition. अब Acquisition क्या होती है? It's totally different from the Joint Venture as well as the merger. ये उन दोनों से मुख्तलिफ है। Here one business acquire the other business instead of combining. यहां पे जो है वो दोनों जो बिजनेसेस हैं वो कंबाइन नहीं हो रहे, बल्कि एक जो कंपनी है <clears throat> वो दूसरी कंपनी को परचेज कर लेती है, खरीद कर लेती है। तो Acquisition के अंदर जो है वो अक्वायर कर लेती है, मतलब खरीद कर लेती है दूसरी business को। यहाँ पे इकट्ठे नहीं होते, बल्कि एक जो जिसके पास हैवी अमाउंट होती है वो दूसरी कंपनी को जो है वो खरीद कर लेती है, छोटी कंपनीज को। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वाले हैं तो उन्होंने जो है वो WhatsApp को भी खरीद कर लिया। तो इसी तरह बहुत सारी जो कंपनीज हैं वो दूसरी कंपनीज को अक्वायर कर लेती हैं। इसके बाद हमने जैसे Joint Venture के एडवांटेजेस को देखा, हमने फिर Merger के एडवांटेजेस को देखा, तो यहाँ पे जो है हम Acquisition के यानी कि अक्वायर करने के, कंपनी को खरीदने के भी फवाइद देख लेते हैं। तो इसमें जो पहला फायदा है वो है मार्केट पावर, कि जब एक कंपनी, जैसे हम कहते हैं कि जी जो आपकी जोंग है उसको फलां कंपनी ने खरीद लिया है, तो इसी तरह टेलीनॉर है, तो यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज हैं जो अक्वायर कर ली हैं, तो उनकी जो मार्केट पावर होती है वो बढ़ जाती है, डबल हो जाती है।
फॉर एग्जांपल, जैज के पास जो है वो एक लाख क्लाइंट थे, जोंग के पास जो है वो पचास हजार थे। तो जब एक लाख और पचास हजार, तो अब मार्केट के अंदर अगर हम किसी टेलीनॉर के साथ कंपेयर करते हैं तो उनके एक लाख बीस हजार क्लाइंट हैं। तो जब वो तो एक कंपनी दूसरी कंपनी को अक्वायर कर लेगी, खरीद लेगी, तो उसकी जो मार्केट पावर है वो बढ़ जाएगी, वो हर लिहाज से बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे जो है उनके जो क्लाइंट है वो अब डेढ़ लाख हो गए हैं, तो इसकी मार्केट पावर भी बढ़ गई है क्लाइंट के हिसाब से भी और कैपिटल के लिहाज से भी। इसी तरह इसका जो दूसरा बेनिफिट है वो है एक्सेस टू एक्सपर्ट। अब जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद करती है तो उसमें यह देखती है कि जो एक्सपर्ट लोग होते हैं, जिनकी अच्छी क्वालिफिकेशन होती है और अच्छा जिनके पास एक्सपीरियंस होता है, वो उनसे मिलाकर और उनकी कंपनी में जो लोग काम कर रहे होते हैं उसके अंदर जो एक्सपर्ट होते हैं वो उन सबको मिला के एक टीम बना लेती है। तो एक्सपर्ट उनके पास लोग आ जाते हैं। इसका जो अगला फायदा है वो है एक्सेस टू कैपिटल, कि जब एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को खरीद कर लेती है तो छोटी कंपनी के पास जो है वो लैक ऑफ कैपिटल होता है, मतलब उनके पास कैपिटल के जो रिसोर्सेज होते हैं वो बहुत कम होते हैं। जब बड़ी कंपनी उनको खरीद कर लेती है तो उसके पास जो सरमाए की किल्लत है वो भी फिर खत्म हो जाती है। इसके बाद अगला जो बेनिफिट है वो है फ्रेश आइडिया। जब एक कंपनी दूसरी को खरीद कर लेती है तो उसके बाद जो है उनके पास नए आइडियाज भी आ जाते हैं कि मार्केट के अंदर कौन सी प्रोडक्ट ऐसी है जिसको हमने लाना है और जिससे हमें लॉन्ग टर्म बेनिफिट होगा, तो फ्रेश आइडियाज भी उनके साथ आ जाते हैं। इसके बाद अगला जो फायदा है वो है न्यू कंपिटेंसीज, कि जब एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीद लेती है तो दूसरी कंपनी के अंदर जो कंपिटेंसीज थी तो वो उस कंपनी के पास भी आ जाती हैं, तो उनकी जो कंपिटेंसीज हैं उसमें इजाफा हो जाता है, न्यू कंपिटेंसीज उनके पास आ जाती हैं। इसके बाद आखिरी जो बेनिफिट है वो है न्यू रिसोर्सेज, कि एक कंपनी के पास पहले जो है वो फिजिकल रिसोर्सेज अच्छे नहीं थे, लेकिन फाइनेंशियली वो स्ट्रांग थी। Due to this financial position उन्होंने छोटी कंपनी को अक्वायर कर लिया। तो अब जब उस कंपनी को अक्वायर किया तो उनके पास जो फिजिकल रिसोर्सेज या ह्यूमन रिसोर्सेज थे वो उनके पास भी आ गए, तो उससे उस कंपनी के न्यू रिसोर्सेज भी क्रिएट हो गए। तो ये भी एक फायदा है किसी भी कंपनी को अक्वायर करने का। तो दोस्तों ये थी हमारी तीन फॉर्म ऑफ business जिनको आज की क्लास के अंदर हमने पढ़ा। इसमें एक Joint Venture, एक आपकी मर्जर और तीसरी Acquisition. मैंने ना सिर्फ आपको Joint Venture के बारे में बताया, मर्जर के बारे में बताया, Acquisition के बारे में बताया, बल्कि इन तीनों के दरमियान जो फर्क है उसको भी वाज़ेह किया और इसके साथ ही हम लोगों ने इसके एडवांटेजेस को भी देखा। तो दोस्तों, हम अपनी आज की क्लास जो है वो यहीं पे खत्म करेंगे और मुझे उम्मीद है कि आज की क्लास से भी आपको काफी कुछ सीखने का मौका मिला होगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आप उन्हें LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE करें जिनका ये सब्जेक्ट है, और कमेंट्स की सूरत में फीडबैक दिया करें ताकि मैं और अच्छी वीडियोस आप लोगों के लिए बना सकूं। और मेरा channel 24/7 Teachers Online SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो या लेक्चर आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों, मिलते हैं अगली business की क्लास में। उस वक्त तक के लिए मोहसिन भाई को इजाजत दीजिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज।